भाभी तेरे मायके वाले। पायल भोली भाली और सीधी सादी लड़की है जिसे ज्यादा दुनियादारी से कोई मतलब नहीं है। बचपन से वही कॉम्प्रोमाइज करती आ रही है। उसके भाई को पढ़ाने के लिए उसे छोटे स्कूल में पढ़ाया गया, फिर भी वो तो खुश रहती है, किसी से कुछ नहीं कहती। जैसे जैसे वो बड़ी हुई उसकी पढ़ाई छुड़ा दी गई ताकि उसके कॉलेज में थोड़ा बहुत जो फीस लगता है वो भी ना लगे। एक रोज सुनीता पायल से कहती है, बेटा अब तेरी शादी कर देंगे, आखिरकार तुझे तो अपना घर ही बसाना है, पढ़कर क्या ही करेगी, हैं? जितना पढ़ना था पढ़ लिया। हाँ माँ, ठीक ही तो कहती हो, शादी में लेकिन आजकल बहुत खर्च होते हैं, इतने खर्च कैसे निकालेंगे? अरे तेरी शादी उसी घर में करेंगे जो दहेज नहीं लेगा और शादी का खर्च भी खुद करेगा। आजकल लड़कियों की बहुत डिमांड है, दिक्कत तो लड़कों की शादी में होती है। मैं तो सोच सोच के मरी जाती हूँ कि तेरे भाई के पीछे कौन लड़की आएगी, हमारे पास तो उतना कुछ है भी नहीं, इसलिए उसे पढ़ाना ज़रूरी है। हाँ माँ, कोई बात नहीं, भैया को पढ़ाना ज़्यादा ज़रूरी है। सुनीता और सुमित जब देखो दिन भर यही कहते रहते कि हमारे पास तो कुछ है ही नहीं। एक रोज सुमित अपने कॉलेज से आकर बैठता है और सीधा पायल को सुनाते हुए कहता है,
तुम्हारा ठीक ही है पायल, तुम्हें कोई कमाने की टेंशन नहीं है, घर का काम कर लो बस हो गया। तुम्हारे लिए हम कोई लड़का ढूंढ देंगे और तुम्हारी जिंदगी बस फिर आराम से कटेगी। आज मेरा कॉलेज खत्म हो गया है माँ, मैं सीधे काम खोजने वहीं से निकल गया। इतने कम पैसों में काम दे रहे कि क्या बोलूं, बहुत महंगाई का ज़माना है।
अरे बेटा शांति रख, सब हो जाएगा। ये भी तो हो सकता है कि पायल की शादी बहुत ही अच्छे घर में हो जाए और तेरे जीजा ही तुझे कोई काम करवा दे, हैं? अच्छा अच्छा सोचा कर, सब अच्छा ही होगा। पायल भी तो यही सोचती है ना कि उसका मायका भी अच्छा रहे, तभी तो वो आ सकेगी ना जब उसका मन करेगा, नहीं तो गरीबी में आकर वो बेचारी करेगी क्या।
हाँ माँ वो तो है।
भैया तुम ये सब टेंशन छोड़ दो और मुंह हाथ धोकर आओ, मैंने तुम्हारे पसंद के चाउमीन मंचूरियन बनाए हैं।
चाउमीन? कितने दिनों के बाद घर में चाउमीन बना है, इतना गरीब सा लगता है माँ की पूछो मत।
भैया अब जैसा है हमें वैसा ही रहना होगा, सोच सोच कर अपना माथा मत खराब करो, भगवान पर भरोसा रखो, जिसने अपनी गाड़ी यहाँ तक पार लगाई है वो आगे भी लगा देगा। सुमित फ्रेश होने जाता है और सुनीता पीछे पीछे उसके कमरे में जाती है और कहती है, बेटा तो कुछ ज़्यादा ही गरीबी जैसी बात कर रहा है, इतना भी कोई गरीब नहीं है हम, सब कुछ तो है हमारे पास, घर, जेवर, बैंक बैलेंस, तू इस तरह से क्यों छटपट कर रहा है?
वो कौन सा अपना है, सब कुछ तो पापा ने पायल के नाम कर रखा है। अठारह साल की होते ही सब उसके नाम हो जाएगा, और बैंक बैलेंस है ही कितना, उसके ब्याज से तो घर चल रहा है, अगर उसे निकाल लिया तो घर चलाना भी भारी हो जाएगा।
बेटा तू ऐसे मत कर, सब हो जाएगा, शांति रख, मैं अपना जेवर बेचकर तुझे दुकान खुलवा दूंगी बस। सुमित फ्रेश होकर चाउमीन और मंचूरियन खाकर सोने चला जाता है, लेकिन उसके दिमाग में कुछ कुछ चलने लगता है। वो सोचता है,
पायल अठारह साल की हो कि फ़ौरन उसकी शादी करवा देनी चाहिए, वरना उसे ज़्यादा कुछ पता चला तो कहीं वो अपना हिस्सा लेने ना आ जाए।
सुमित तुरंत उठता है और उसी वक्त शादी डॉट कॉम में पायल की प्रोफाइल बनाकर लड़के देखने लगता है। अगले दिन सुनीता भी पायल का बायोडेटा और फोटो बनवाकर अपने कुछ जान पहचान वाले को देते हुए कहती है, देखो कोई ऐसा लड़का बताना जो एक भी रुपया ना ले और कोर्ट मैरिज के लिए राजी हो जाए, हमारे पास देने के लिए ज्यादा कुछ नहीं है।
तू बेफिक्र रह, आजकल आराम से ऐसे लड़के मिल जाते हैं जो दो जोड़ी में ही लड़की को ले जाए।
इधर आलोक, जो कि पायल के स्कूल में उसका सीनियर रहता है, उसे छुप छुप कर प्यार करता है। उसे जैसे ही पता चलता है कि पायल के लिए उसके घर वाले लड़का देख रहे हैं तो वो सारी बातें अपनी माँ चंचल को बता देता है और चंचल आलोक का रिश्ता लेकर सुनीता के घर पहुंच जाती है।
बहन जी, हमें कुछ नहीं चाहिए, बस अपनी बेटी को दो जोड़े में विदा कर दीजिए, हमें कोई ऐतराज़ नहीं है। हमें पायल बहुत पसंद है, आप हमारे आलोक को चाहे तो देख सकती हैं।
अरे बहन जी, हम तो कोर्ट मैरिज करेंगे, हमने तो यही सोचा है।
अरे मुझे कोई आपत्ति नहीं है।
लड़के को क्या देखना, हमें जैसा चाहिए था वैसा मिल गया, और क्या चाहिए।
फिर भी आप लड़की की माँ हैं, एक बार आप देख लो।
अरे देखना क्या है, हम कल ही कोर्ट मैरिज के लिए अप्लाई कर देते हैं, वहीं लड़के को देख लेंगे। हमारी पायल ना बहुत सीधी सादी है, कहीं भी एडजस्ट हो जाएगी।
ठीक है, फिर चलते हैं हम, कोर्ट में मिलते हैं।
अगले ही दिन सुमित कोर्ट में दोनों की शादी के लिए अप्लाई कर देता है और आलोक से मिल लेता है। एक महीने के बाद दोनों की शादी हो जाती है और बिना कुछ दिए ही पायल को घर से विदा कर देते हैं। आलोक कोर्ट मैरिज के बाद एक रिसेप्शन पार्टी देता है जिसमें सुमित और सुनीता भी आते हैं।
माँ, पार्टी तो अच्छी खासी रखी है जीजू ने, हमारी पायल को घर अच्छा मिल गया, वो भी बिना दहेज के। ननद भी उसकी अच्छी लग रही है, पायल के आगे पीछे कर रही है।
अच्छा ही है ना बेटा, हमारा झमेला खत्म हुआ, वरना हमेशा कभी कोई टेंशन तो कभी कोई। पार्टी एंजॉय करके सुनीता और सुमित सबसे मिलकर वापस अपने घर चले जाते हैं। इधर पायल को आलोक के घर वाले बहुत अच्छे और पूरे मन से एक्सेप्ट कर लेते हैं। पायल आलोक के घर में बहू नहीं बेटी की तरह रहने लगती है और नैना के साथ घूमने फिरने लगती है। एक दिन नैना पायल से कहती है,
भाभी एक बात बताओ, आपको बुरा नहीं लगता आपके मायके वालों ने आपको शादी में कुछ भी नहीं दिया?
नहीं दीदी, बुरा क्यों लगाना, जब मुझे पता है कि उनके पास देने के लिए ज़्यादा कुछ नहीं है। वो बहुत मुश्किल से हमारा घर चलता है, इसलिए तो मैं ज़्यादा पढ़ाई भी नहीं कर पाई।
ओह अच्छा अच्छा।
इधर सुमित को भी नौकरी लग जाती है और सुनीता उसके लिए लड़की देखने लगती है। सुमित सुनीता से कहता है,
माँ मुझे बस दस हजार मिलते हैं, कौन लड़की भला इस घर में आएगी, खर्चा कैसे निकलेगा?
अरे वो सब तू छोड़ दे, किसी को क्या पता कि तुझे कितने मिलते हैं, फिर जो इतना इंटरेस्ट आता है वो भी तो है, मैं सब देख लूंगी। तेरे पापा के इतने पुलिस ही चलाए हुए हैं, वो सब अभी पूरे होने वाले हैं, अच्छा खासा पैसा मिलेगा उससे। बस पायल से एक सिग्नेचर करवाना है।
पायल को तो बॉटल में मैं उतारूंगा माँ।
सुनीता लोगों में अपने बेटे की इतनी तारीफ कर देती है कि सबको लगने लगता है कि सुमित अच्छा खासा कमाता है और इसी गलतफहमी में प्रगति का रिश्ता सुमित के लिए आ जाता है और सुनीता बिना कुछ ऐब निकाले एक मोटे दहेज के साथ प्रगति को अपने घर की बहू बनाने के लिए तैयार हो जाती है। भाई साहब, मेरा बेटा वही करेगा जो मैं उससे कहूंगी।
तब तो फिर ठीक है, शादी की तैयारियां शुरू करता हूँ मैं।
प्रगति और सुमित की शादी का न्योता पायल के ससुराल जाता है। चंचल नैना से कहती है,
नैना, एक बात मुझे हजम नहीं हो रही। क्या मम्मी? तूने देखा पायल की शादी में इन लोगों ने एक फूटी कौड़ी भी नहीं दी और अभी बेटे की शादी इतनी बड़ी जगह कर रहे हैं। वही ना मम्मी, मुझे तो दाल में कुछ काला लगता है। भाभी के साथ इन लोगों ने धोखा किया है, लेकिन ये बात भाभी को समझ में ही नहीं आती। हम्म, देखते हैं शादी कैसे होती है, फिर मैं भी कोई कम नहीं हूँ, अपने बेटे बहू का हक नहीं जाने दूंगी। ठीक है मम्मी।
सुमित की शादी का दिन आ जाता है। पायल शादी के पंद्रह दिन पहले ही मायके चली जाती है और शादी वाले दिन नैना, चंचल और आलोक वहां पहुंचते हैं। शादी बहुत अच्छे से होती है। शादी के बाद प्रगति सुमित के घर आ जाती है। मुंह दिखाई के वक्त चंचल सुनीता से कहती है,
समधन जी, बहू तो सुंदर लाई हो, प्रगति के आने से ही आपके घर की प्रगति होने लगी।
<laughs> आपके मुंह में घी शक्कर, बहू मैं ढूंढ के भी तो लाखों में एक लाई हूँ।
बहुत बढ़िया समधन जी, अब हम चलते हैं, पायल को आप लोग कल भेज दीजिएगा।
अरे आप लोग भी रुक जाते समधन जी, कल सुमित नई गाड़ी ले रहा है ना, तब सब साथ में ही चलते हैं।
ये तो अच्छी बात है, भगवान करे सुमित बहुत तरक्की करे, लेकिन समधन जी घर भी तो देखना है। हाँ, हम चलते हैं, आप अपनी बेटी को आराम से भेज देना, हमें कोई हड़बड़ी नहीं है।
चंचल, आलोक और नैना वापस आ जाते हैं, लेकिन जाते वक्त सुनीता उन लोगों को कुछ भी नहीं देती। घर आकर नैना आलोक से कहती है,
भैया तुम्हारे ससुराल वाले तो बहुत गजब के, मुझे और मम्मी को कुछ नहीं दिया, समझ में आता है, लेकिन आपको नहीं दिया, ये थोड़ा अजीब नहीं लग रहा?
ऐसा कुछ नहीं है, मेरी शादी के बाद सुमित कमाने लगा है और शादी में उसके इतने खर्चे हैं कि मुझे क्या ही देगा वो, अपनी बहन को देगा वही काफ़ी है।
आलोक वहां से चला जाता है। चंचल नैना से कहती है,
नैना तुम आलोक से कुछ मत कहा करो, उसे ये सब कहाँ समझ में आएगा। पायल को ही हमें समझाना होगा, पहले देखे तो उसकी माँ उसे क्या देकर भेजती है। वही ना मम्मी।
उधर अगले दिन सुमित नई गाड़ी खरीद कर लाता है और सुनीता कहती है, बहू के कुमकुम पैर तो नई गाड़ी पर ही पड़ने चाहिए, प्रगति के आने से ही सब कुछ अच्छा होने लगा अपने आप। बहू तू तो लक्ष्मी है हमारे लिए, क्या पायल?
हाँ भाभी। भैया भाभी को उठाओ ना। सुमित प्रगति को कुमकुम भरे पैर से उठाता है और गाड़ी में उसके पैरों के निशान लेता है। चलिए दीदी, अब हम लोग गाड़ी से एक राउंड लेकर आते हैं। सुमित पायल, सुनीता और प्रगति को लेकर घुमाने निकल जाता है। फिर रास्ते में रुककर सब आइसक्रीम खाते हैं। आइसक्रीम खाने के बाद सुमित कहता है,
ओ शिट, माँ मैं तो पर्स घर पर ही भुलाया हूँ, अब क्या करूँ, पैसे कहाँ से दूँ?
अरे भैया कोई बात नहीं, मैं ऑनलाइन पे कर देती हूँ, तुम इतनी चिंता क्यों कर रहे हो, मैं हूँ ना साथ में।
नहीं वो बात नहीं है, तुम क्या सोचोगी कि भैया ने आइसक्रीम के भी पैसे ले लिए।
<laughs> क्या भैया कैसी बात कर रहे हो, दो पल में मुझे पराया कर दिया ना आपने। पायल पैसे दे देती है और सब वापस घर चले आते हैं। अगले दिन पायल सुनीता से कहती है, मम्मी अब मैं भी अपने ससुराल चलती हूँ, आए हुए बहुत दिन हो गए ना। हाँ बेटा आज चली जाना, सुमित तुझे गाड़ी से छोड़ आएगा। वो मैं सोच रही थी कि तेरे भाई के शादी के नाम का तुझे कुछ सोने का बनवा दूंगी, लेकिन क्या करूँ पैसे ही नहीं जुटे। सबको मैं दिखा रही हूँ कि हम कितने पैसे वाले हैं, लेकिन मेरा मन जानता है ना हम कितने पैसे वाले हैं। अरे बेटा तेरे भाई ने तो गाड़ी भी लोन पर उठा ली है। मम्मी लोन की क्या ज़रूरत थी, जो है उतना ही काफ़ी है, उसे में गुजारा करना चाहिए ना। अरे तू समझती नहीं है बेटा, बहू को लगना नहीं चाहिए कि घर में कोई कमी है, वरना तू तो जानती है ना कोई भी लड़की ये आजकल जैसे तैसे गरीब घर में रहना नहीं चाहती। तेरे भाई का घर बसाना ज़रूरी था, मैंने बहुत कोशिश की कि कुछ पैसा बच जाए तो तुझे कुछ दे दूंगी, लेकिन क्या करूं। कोई बात नहीं मम्मी, मुझे किसी चीज़ की कमी नहीं है ससुराल में, तुम टेंशन ना लो। मैंने यही तेरे भाई से कहा था कि पायल को नहीं भी देंगे ना कुछ तो भी उसे कोई दिक्कत नहीं होगी, <laughs> लेकिन उसे ना तेरी बहुत टेंशन हो रही थी, अब क्या बोलूं। <laughs> कुछ नहीं मम्मी। सुनीता पायल को 500 का नोट देती है और सुमित उसे उसके ससुराल छोड़ आता है। ससुराल पहुंचते ही नैना उसकी ओर भागती हुई आती है।
भाभी मायके से भाई की शादी का क्या मिला? प्रगति के मायके से तो आपके कपड़े आए होंगे। भाभी आपके घर में तो दो दो फंक्शन थे, एक तो शादी, ऊपर से गाड़ी, मोटा माल लाई होगी।
अरे नहीं नहीं दीदी ऐसा कुछ नहीं है, शादी में पहले ही इतना खर्च हो गया था तो मैंने मना कर दिया मम्मी को कुछ देने से। आप ही बताओ भैया ने गाड़ी लोन पे ली है तो कैसे ही मुझे कुछ दे पाते। भाभी के मायके से मेरे लिए ना एक बहुत सुंदर साड़ी आई है, वो मेरी मम्मी ने मुझे दी है और साथ में 500 का नोट भी। ये साड़ी आपको पसंद है तो आप रख लो।
बहू तू ना बिल्कुल पागल है, ऐसा कुछ नहीं है। तेरे भाई ने इतनी अच्छी शादी की, तेरी शादी तो कोर्ट मैरिज की, कम से कम अपनी ही शादी में सोने का कुछ दे देता। तेरा भी तो हक बनता है उसके दहेज के पैसों पर। अचानक उसकी शादी के पैसे आ गए, उसके पास तेरे लिए कुछ भी नहीं था।
नहीं नहीं मम्मी जी ऐसा नहीं है, मुझे पता है ना बहुत मुश्किल से मेरी मम्मी सब कुछ हैंडल करती है, हमारे पास सच में ज़्यादा कुछ नहीं है।
बहू अभी तुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा, कुछ दिन बाद तुझे सब समझ में आने लगेगा।
चंचल और नैना एक दूसरे से फिर बात करते हैं।
मुझे तो बहुत अफसोस हो रहा है कि मैंने दहेज क्यों नहीं लिया। इसके मायके वालों के पास तो पैसा है, लेकिन इसकी माँ और भाई इसे कुछ ना देकर सब खुद ही दबा कर रखना चाहते हैं।
इसी तरह दिन बीतने लगते हैं। एक रोज सुनीता का फोन पायल को आता है और वो इमरजेंसी में पायल को घर बुलाती है। पायल भी बिना कुछ सोचे समझे अपने मायके चली जाती है। मम्मी ऐसी क्या बात हो गई जो आपने मुझे इतनी जल्दबाजी में बुला लिया? बेटा ये ना लोन के पेपर है, इसमें सिग्नेचर कर दे, तब जाकर तेरे भाई को फ्लैट के लिए लोन मिलेगा। मम्मी फ्लैट क्यों ले रही हो, ये घर तो है ना? अरे बेटा ये घर इतना टूटा फूटा है, तू ही बता कैसे कोई इसमें रह सकता है। अब फ्लैट लेना ना बहुत ज़रूरी है। प्रगति के माँ बाप भी बोल रहे थे कि कैसे घर में बेटी को दे दिया, एक घर भी ढंग का नहीं है। ठीक है मैं सिग्नेचर कर देती हूँ। सिग्नेचर होते ही सबके चेहरे पर चमक आ जाती है। अगले ही दिन सुमित नया घर ले लेता है और प्रगति दनादन शॉपिंग करने लगती है। दीदी आप बताओ कैसा लग रहा है ये सोफा? मैंने अपने नए घर के लिए ले रही हूँ। घर की पार्टी भी शानदार होगी। आप अपनी शॉपिंग कर लेना पार्टी के लिए। हाँ सोफा तो अच्छा लग रहा है। माँ मेरा काम तो हो गया तो मैं चलूँ? हाँ हाँ जा जा बेटा। सुनीता पायल को कुछ दिए बिना ही विदा कर देती है। इधर पायल अपने ससुराल जाकर सब कुछ बता देती है। मम्मी जी भैया ने फ्लैट लिया है तो मुझे इसीलिए बुलाया था। भाभी ने तो इतनी शॉपिंग की दो दिनों में कि पूछो ही मत। हम भी जब मम्मी जी नया फ्लोर बनवाएंगे ना तो शॉपिंग करेंगे।
हाँ हम तो करेंगे ही, लेकिन बहू एक बात बता, तेरा भाई रोज कभी गाड़ी ले रहा है कभी घर, उसकी बीवी इतनी शॉपिंग कर रही है, तो तेरे लिए कुछ नहीं है क्या? तेरा भी तो उस घर में हिस्सा है।
मम्मी जी मेरा हिस्सा तो यहाँ है ना, इस घर में। लड़की का सब कुछ शादी के बाद उसका ससुराल होता है ना।
हाँ भाभी होता है, लेकिन आपके मायके वालों ने आपके साथ धोखा किया है। फ्लैट का छोड़िए, आपके पुराने घर में तो आपको बराबर का हिस्सा मिलना चाहिए था। कल को आपके बच्चे होंगे, उसके सामने आपके मायके वालों की इज्जत क्या रहेगी? वो लोग बोलेंगे कि नानी ने कुछ दिया ही नहीं।
दीदी अभी तो भैया को इतना लोन भरना है, ये फ्लैट भैया ने लोन में लिया है, लोन के पेपर पर मैंने ही साइन किया है।
क्या? अरे बहू ऐसा नहीं होता, तुझे ये लोग बेवकूफ़ बना रहे हैं। एक बात बता, जब सब चीज़ के लिए लोन ले सकते हैं तो तेरी शादी के लिए क्यों नहीं लिया? तुझे हर बार तेरी माँ ये कह देती है कि बेटा दिक्कत है, बेटा दिक्कत है, तो तेरे भाई के लिए ऐसा क्यों नहीं?
अब पायल के दिमाग में चंचल की बातें घूमने लगती है और वो अपनी माँ को फोन करके कहती है, माँ इस बार घर के ओपनिंग में मुझे एक सोने का चेन चाहिए। अरे बेटा अभी तो कुछ भी नहीं है हमारे पास, घर का खर्चा भी बहुत मुश्किल से चल रहा है, सब कुछ फ्लैट में ही खर्च हो गया है। मम्मी जी और दीदी सही बोल रही थी। मम्मी ने हमेशा मेरे लिए ही कहा कि अभी नहीं हो सकता। शादी के लिए भी ऐसा ही घर देखा जहां दहेज ना लगे। इधर चंचल पेपर के सिग्नेचर का सच पता करने लगती है और भाग दौड़ करके पता लगा लेती है।
ये तो बहू के पापा की प्रॉपर्टी है और बहू के नाम पर है, और ये लोग सारी प्रॉपर्टी अपने नाम करवाना चाहते हैं। हम्म, अभी बताती हूँ।
चंचल सारे पेपर लेकर पायल के पास जाती है और उसे सब दिखाती है।
देख देख तेरे भाई और माँ के कारनामे, तेरी ही संपत्ति है और तुझे ही कुछ देना नहीं चाहते। सब हजम करने पर तुले हैं। कोई लोन नहीं लिया तेरे भाई ने, तेरे पैसों से लिया है सब। अब तो अपना हक लेगी तू या अब भी नहीं?
मम्मी जी ये सब क्या है? मुझे यकीन नहीं हो रहा मेरे घर वाले मेरे साथ ऐसा कर सकते हैं।
हमने तो पहले ही कहा था भाभी, लेकिन आप हमारी सुनती कहाँ हो?
पायल अपनी माँ को फोन करके सब कुछ बताती है। मम्मी मुझे सब पता चल गया है, अब तुम खुद से ये फ्लैट मुझे दोगी या फिर मैं कोर्ट से ले लूं? दीदी आप ये सब क्या कह रही हो? सुमित और मम्मी जी आपसे कितना प्यार करते हैं।
हाँ वो मैं देख रही हूँ भाभी, कैसे अपने मतलब के लिए आप बोल रही हैं। बोलो मम्मी, क्या मैं कोर्ट में जाऊं?
अरे कैसी बात कर रही है बेटा, ये तेरा ही तो घर है।
घर मेरा वाली बात नहीं है, मैं भैया की तरह अकेले ही सब कुछ नहीं निकल लूंगी। आधा सब कुछ मेरा और आधा सब कुछ भैया का। मुझे फिर आप लोगों से कोई मतलब नहीं है।
पायल अपना हिस्सा लेकर अपने मायके वालों से रिश्ता तोड़ देती है।